यह है टाइब 3 quarter जीशा की देख रहे हैं आज आपको बताएब को च्बाटर कैसा होता है अंदर से कैसा लुक होता है इसका तो अभि हम आपको बताने जा रहे हैं करता किस तरह से दिखाए देता हैं जिसा देख रहे हैं बैट लगा हुआ यहां पर इंट्री है में गेट है हैं से इंट्री होता है टाइब टाइब थीग्वाडर का तो आपको यहां से भूश inaugara तो यह ड्रोइंग रूम मिलेगा ड्रोइंग रूम जिसा की देख रहे हैं यहां ड्रोइंग रूम में यहां पर आप सोफाव पर लगा सकते हैं टीटेबू लगा सकते हैं काफी एस्पेस होता है ड्रोइंग रूम में और दो खिरकी दिया वह देखे हैं उसके साथ इसके ब अधिया भावान जी का पूजा करने के लिए इसके बाद फिर एक आर लगे लगे एक आर रूम है तो दो रूम हो गया यहां पर देखे बच्ची बाबु सो रहे रासी तो यहां जुआ कि देख रहे हैं यह हो गया में रूम आप 3 कंवाडर का में रूम हो गया यह जाकी तेबल कुर्षी है तकाऊए यहां पर खाना खा सकते हैं और इसके बगल में ही आप यहां पर बासिंग मशीन और फ्रीज रख सकते हैं तो इतना काफी एस्पेस होता है और यहां से भी एक दरवाजा होता है जहांसे भी हमने इंट्री लिया था तो ड्रोइंग रूम के ऑ कि बाटर मसिल् लगा सब्सक्ता शान और डिक लगा हूए अब करे सुटोर रूम जहां पर आप समान कुछ देखें के समान भाठ पुछ सक्ते हैं इसके बाद यह और यहां तोâte सब्सक्राइब सुलगे हैं यहां कि पास स्वरूमें और लागर बना हुआ लग titles काप से अलग यह लेटर्णिंग बातरूम हो गया और यह आपका हो गया ठीच है को शल井 तो रहे हैं कि कफी पेश है और इसके पिछे जाने का भी रास्ता दिया यहां से आप यहां से देख सकते हैं पीछे भी यह कंक्रिटिंग किया हुआ है यहां भी पेड़ पोधा काफी है टाप 3 क्वाटर में तामूल का पेड़ इसे देख रहे हैं अमरूद का पेड़ है इसके बाद सहजना का पेड़ है सहजन के पेड़ के ब फेंसिंग किया हुआ है सब का क्वाटर बै क्वाटर लगवग टाइप 3 क्वाटर इसी टाइप से मिलेगा आपको यहां पर देखें यहां भी काफी एसपेस है लीची का पेड़ है इसके बगल में बनाना ट्री है जिसा कि देख रहे हैं यह लीची अभी कच्चा है पका नह सब्सक्राइब आपको इन्टी दिखाए थे यहां पर देखें बहुत तरह के ट्री लगा हुआ है मैंगो ट्री है ग्वाबा ट्री है और बहुत सारे देखें लेडि इज फिंगर और इधर कॉर्ण है इधर काफी खेती करने लाइक जग़ा भी है यहां मिन्ट देखें मि इसमें 64 meter square एरिया है और ये देखे तेज पत्ता का पेड़ है ये भी काफी सांदार है आप यहां से ही तोड़के आप अपने मसाला की उज़ कर सकते हैं ये देखे तामबूल का पेड़ है जिसको कसेली बोला जाता है और इसके बगल में देखिए यहां पर सटे में आप दे त्री जिसा देख रहे हैं गवाबा ट्री है उधर आपको दिखा़ेत бड़यान जा रहा है काफी बढ़यान वागाल भी लिए लगा हुआ हूआ है ट्री क्वार्टण रेल्वेमें फूल के काफी पेड़ लगे हुआ है तो इस तरह से टाफ थी क्वाटर है काफी सांदार नजार आपको अंदर से भी दिखा है यह अलाउटमेंट ग्रेड बालों को मिलता टाफ थी क्वाटर लेकिन जब ऑपन लाइन में हो गया तो इक ग्रेड पर नीचे रहीएगा फिर भी उनको मिल जाता कि यह काफी संदार ना जा रहा है टाप 3 का उपर में वो टीना दिया हुआ है उसके नीचे छत है तो गर्मी के दिन में यह गरम नहीं होता है तो कुलिंग की मांग को बहुत कम कर दता क्योंकि डबल लेयर हो जाता उपर से और आइसे भी असम का क्वाटर असम में ज्यादा लग लगा दिया जाता है और छत खराब होने की समामना रात यह उसको बचाने के लिए टीना लगा जाता है इस तरह से ओल्ड मोडल है टाप 3 का जैसा देख रहे हैं काफी संदार ना जारा बागवच्च साथ वीला टाइप के लगता लगता बंगला मिल गया है इस टैप स से तो काफी खुब्सूरत ना जा रहा और इंट्रीगेट जैसा की देख रहे हैं इंट्रीगेट के आगए आपको में रोड पीचिंग रोड मिल जाएगा तो यहास कनेक्टिवीटी भी बहुत ही बहिया सांदार ना जा रहा कनेक्टिवीटी टाप 3 कौटर का लोकेशन भ आगा मेरे वीडियो लाइक सब्सक्राइब सेर जरू करना जै भारत